हेलो स्टूडेंट्स, तो आज स्टार्ट करेंगे अपन कंसंट्रेशन टर्म्स के बारे में पढ़ने के। ठीक है, मोल्स में अपन कहाँ पहुँच चुके हैं, कंसंट्रेशन टर्म्स पे पहुँच चुके हैं। तो अगर मैं आपसे पूछता हूँ सबसे पहले एक सॉल्यूशन के बारे में, तो क्या होता है एक सॉल्यूशन? सॉल्यूशन बोल सकते हैं अपन होमोजीनियस मिक्सचर होगा, वो homogeneous mixture of two और मोर सब्सटेंसेस, टू और मोर सब्सटेंसेस। ठीक है, अब इसमें को अपने को क्या देखना है, जैसे कि मान लीजिए एक सोल्यूशन जो होता है, जनरली अपन ने यही पढ़ा है कि जो सोल्यूशन होगा उसमें क्या होगा, सॉल्यूट होगा प्लस सॉल्वेंट होगा। यही तो अपन ने पढ़ा है कि सॉल्यूशन किसे बोलते हैं, जिसमें सॉल्यूट होगा और सॉल्वेंट होगा। लेकिन सॉल्यूट कौन होगा और सॉल्वेंट कौन होगा वो को कैसे देखते हैं अपन, वो भी अपने को पता है कि जिसकी क्वांटिटी क्या होती है, कम होती है। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि लिसर अमाउंट लिख सकता हूँ या क्वांटिटी लिख सकता हूँ प्रेजेंट होगी, और जिसकी क्वांटिटी ज़्यादा होती है उसको अपन क्या बोलते हैं, सॉल्वेंट बोलते हैं। तो इसको हम अपन लिख सकते हैं मोर अमाउंट में जो प्रेजेंट होगा वो अपना क्या होगा, सॉल्वेंट होगा। ठीक है भाई, इसको एक एग्जांपल से समझते हैं अपन कि भाई देखो, जैसे कि जैसे अपन ने ये चीज़ तो देखी है, अगर मैं लिखता हूँ कि 500 ml मेरा अल्कोहल है, क्या है मेरा अल्कोहल, और मेरा क्या है 10 ml या फिर उससे ज़्यादा ml है, कोई 15-20 ml तक भी अगर हो, क्या है मेरा वाटर है। तो आप देखो कि इसमें से जो ज़्यादा क्वांटिटी में है, जैसे कि मेरा ये दिख रहा है ये 500 ml है और ये कितना है 10 ml है। तो मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि ये जो मेरा 500 ml है वो क्या है, उसकी क्वांटिटी ज़्यादा है, तो वो क्या रहा होगा उसमें मेरा सॉल्वेंट। और ये जो 10 ml है उसकी क्वांटिटी क्या है, कम है, तो वो क्या रहा होगा मेरा सॉल्यूट। बोल सकते हैं अपन ये बिल्कुल बात। तो जो कंसंट्रेशन टर्म्स पढ़नी है ना, उसके कुछ मैं दो नोट आपको लिखा देता हूँ कि भैया ये कहाँ कहाँ यूज़ आएगी और इस चैप्टर में ओवरऑल अपने को क्या पढ़ना है। जैसे कि मान लो कि मैं पहली बात लिखाता हूँ, जो हमारी ये कंसंट्रेशन टर्म्स हैं वो, वो किस चीज़ के लिए यूज़ होंगी, आर डिफाइंड फॉर होमोजीनियस। ये सिर्फ किसके लिए हैं, होमोजीनियस मिक्सचर के लिए ही एप्लीकेबल।
ठीक है भाई, होमोजीनियस मिक्सचर ओनली। सेकंड बात यह है कि भाई अपन इसमें क्या कर रहे होंगे, इसमें अपन बता रहे होंगे, ये हमें आइडिया देगा, ये जो कंसंट्रेशन टर्म्स अपन पढ़ रहे हैं वो हमें आइडिया देगा सॉल्यूट का, सॉल्वेंट का, कि सिस्टम में कितना प्रेजेंट है। तो इसको अगर मैं लिखना चाहूँ तो ऐसे अपन लिख सकते हैं, कंसंट्रेशन टर्म्स हमें आइडिया देंगे, give idea about solute and solvent present in the solution, ऐसे मैं लिख सकता हूँ। ठीक है, उसके बाद पहली चीज़ मैं आपको बताना जा रहा हूँ कि भाई इसको क्या-क्या बोलते हैं। जैसे कि मैं पहला एक ले लेता हूँ, अपन आज देखेंगे प्रतिशत W बाय डब्लू, और इसी को ही अपन मास प्रतिशत बोल सकते हैं। ठीक है भाई, क्या बोल सकते हैं इसको, W बाय डब्लू या प्रतिशत मास प्रतिशत भी बोल सकते हैं। तो ये क्या होगा, अगर इसको कैसे डिफाइन किया है कि भाई जो मास ऑफ सॉल्यूट होगा, मास ऑफ सॉल्यूट होगा वो तो अपना ऊपर आ जाएगा और टोटल हमेशा नीचे आता है, तो मास ऑफ सॉल्यूशन नीचे आ जाएगा। और ये अपने को किस में लेने, ग्राम में लेने, तो मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ कि सॉल्यूट भी क्वांटिटी किस में लोगे, ग्राम में लोगे, और सॉल्यूशन की भी किस में लोगे, ग्राम में लोगे। अगर मैं हंड्रेड से ऐसे मल्टीप्लाई कर देता हूँ प्रतिशत के लिए, तो वो मेरा क्या हो जाएगा, मेरा डब्लू बाय डब्लू या मास प्रतिशत होगा। ये तो जनरल एक बोल सकते हैं कि ऐसा एक कुछ फॉर्मूला टाइप होता है, लेकिन इसका मतलब क्या है इस चैप्टर में वो जानना बहुत ज़रूरी है कि भैया इसका मतलब क्या है। अगर आप वो जानेंगे तभी इसके सवाल होंगे, ऐसे डायरेक्टली फॉर्मूले से अपने सवाल नहीं बनते हैं। तो इसका मतलब समझने के लिए, जैसे कि मान लीजिए मैं एक एग्जांपल की, इसका सिक्स परसेंट जो है मेरा डब्लू बाय डब्लू है ऐसा कुछ, और क्या है वो मेरा C S three C O O H है, और वो क्या है मेरा एक्वस सॉल्यूशन है, कोई क्या है मेरा एक्वस सॉल्यूशन है। तो उसका अगर मैं मतलब समझता हूँ, पहले वो देखते हैं इसका मतलब क्या बनेगा। इसका मतलब ये है कि ये जो मेरा सिक्स है वो क्या है, सॉल्यूट रहा होगा। अगर मेरा कोई हंड्रेड ग्राम सॉल्यूशन है तो आप उसमें से बता सकते हैं आराम से कि भैया हंड्रेड ग्राम है तो उसमें से छः तो मेरा क्या रहा होगा, छः ग्राम तो मेरा सॉल्यूट रहा होगा, और बाकी कितना बच गया, बाकी मेरा 94 कितना रहा होगा, 94 ग्राम मेरा क्या रहा होगा, H two S O, H two O रहा होगा, क्योंकि उसने देखो दे रखा है एक्वस मतलब पानी की बात कर रहा है, तो 94 ग्राम मेरा क्या रहा होगा, एच टू ओ रहा होगा, है ना। ग्राम को जी भी लिखते हैं, जी एम भी लिखते हैं, उसमें अपने को कंफ्यूज नहीं होना है। तो अपना क्या हो जाएगा, ये मेरा क्या हो जाएगा, सॉल्वेंट हो जाएगा भाई, ठीक है ना। ये मेरा सॉल्वेंट हो जाएगा, ये मेरा सॉल्यूट हो जाएगा, और दोनों को अगर मैं जोड़ देता हूँ तो मेरा क्या बन जाएगा, सॉल्यूशन बन जाएगा। तो अपने को ये जब जितना भी प्रतिशत लिखा हुआ है ना, उसका मतलब पता होना चाहिए, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस चैप्टर को समझने के लिए, इसके सवाल करने के लिए जेई के। ठीक है भाई, एक सवाल मैं कराता हूँ। जैसे कि मान लीजिए एक सवाल है, कोई 30 ग्राम अपने को दे रखा है C S three C O O H is present with 470 gram of H two. अब आप मुझे ये बताइए, अगर मैं ये सारी चीज़ें, ये क्वेश्चन लिखा रहा हूँ, अब मुझे इसमें क्या बताना है, डब्लू बाय डब्लू बताइए क्या निकल के आएगा। बहुत सिंपल है, आपको बताना है मास प्रतिशत या प्रतिशत डब्लू बाय डब्लू। ठीक है भाई, तो कैसे करेंगे इसको, अब दिमाग में लाइए कि भैया अपने को क्या चाहिए, अगर ये पता लगाना है। ऊपर अपने को सॉल्यूट चाहिए, अगर मैं डब्लू बाय डब्लू पता करना चाहता हूँ तो मेरे को क्या चाहिए, मुझे सॉल्यूट चाहिए और नीचे मुझे क्या चाहिए, सॉल्वेंट चाहिए, सॉल्यूशन चाहिए। ठीक है, ऊपर क्या चाहिए, मास ऑफ सॉल्यूट चाहिए, और नीचे देखो मुझे क्या चाहिए, मास ऑफ, और ग्राम में चाहिए दोनों, सॉल्यूशन चाहिए। यार अब अपने को ये बात पता है, और इंटू हंड्रेड। अब इसमें देखो इतने ग्राम क्या है मेरा, इतने ग्राम सॉल्वेंट में प्रेजेंट है। हमने अभी यही पढ़ा था कि ये मेरा कम क्वांटिटी में है तो ये मेरा क्या होगा, सॉल्यूट होगा। ये मेरा ज़्यादा क्वांटिटी में तो ये मेरा क्या होगा, सॉल्वेंट होगा। और मुझे पता है ये जो नीचे लिखा हुआ है ये सॉल्यूशन है, वो इन दोनों को जोड़ेंगे तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ क्या कि सॉल्यूशन बराबर, मैं ऐसा साइड में लिख सकता हूँ क्या कि सॉल्यूशन बराबर जो होता है वो क्या होता है, सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट। तो सॉल्यूट कितना है भाई, 30 प्लस मेरा सॉल्वेंट कितना है 470, तो टोटल सॉल्यूशन कितना हो जाएगा, 500 हो जाएगा भाई। क्या इतनी बात क्लियर है? और वो ग्राम में दे रखे हैं तो अपना ग्राम में ही आ जाएगा 500 ग्राम। ठीक है भाई, तो सिंपल आप इसमें रख दीजिए इसकी वैल्यूज़।
जब आप इसकी वैल्यूज़ रखेंगे, सॉल्यूट का कितना है 30, नीचे टोटल कितना आया 500, और कितने से मल्टीप्लाई 100 से, तो अपना आंसर कितना आ जाएगा भाई। जब इसको सॉल्व करेंगे तो ये अपना ये तो कट जाएगा और 6 आ जाएगा इसका आंसर। क्या इतनी बात क्लियर है? ऐसे अपन किसी भी सवाल को डब्लू बाय डब्लू से कर सकते हैं, ठीक है ना। आज अपन इतना ही देखेंगे। मैं हर एक वीडियो के कुछ क्वेश्चंस लेके आऊँगा, उनकी अप्रोचेस करेंगे, देन अपने को पता चलता जाएगा कि W by W, W by V और ये क्या-क्या होता है, वो एक साथ ही बताता चला जाऊँगा। तो अभी अपन ने सिर्फ डब्लू बाय डब्लू देखा था, दो तीन टर्म्स और हैं, उनको इसी में ही करा देता हूँ, उनको अलग-अलग कराने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो सेकंड में अगर बोलना चाहूँ, सेकंड कोई कि प्रतिशत डब्लू बाय वी कर देता हूँ मैं। क्या कर दिया मैंने, प्रतिशत डब्लू बाय वी। अब इसका क्या मतलब हो जाएगा, इसका मतलब है आप सिंपल बोल सकते हैं कि ऊपर जो लिया जाएगा वो मास लिया जाएगा। क्या है, मास ऑफ सॉल्यूट होगा। आप हमेशा याद रखिए नीचे हमेशा क्या आएगा, सॉल्यूशन आएगा, और ऊपर हमेशा सॉल्यूट आएगा। तो अपन लिख सकते हैं मास ऑफ सॉल्यूट, और वी ये वॉल्यूम को बोलते हैं, तो ये वॉल्यूम को यहाँ पर शो कर रहा है, तो मैं ऐसा लिख सकता हूँ कि वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। मैंने बोला आपको नीचे हमेशा क्या आएगा, सॉल्यूशन का लिया जाएगा। ये ग्राम में लिया, ये अपने को एम एल में लेना है, क्योंकि वॉल्यूम अपन को एम एल में ले सकते हैं, ठीक है ना। तो ये भाई आ गया अपना एक नया फॉर्मूला टाइप है, लेकिन अपने को यहाँ पर ज़्यादा फॉर्मूला काम का नहीं होगा, सिर्फ ये नाम का है, काम का नहीं है, ठीक है। एक एग्जाम्पल से देखते हैं अपन। जैसे कि मान लीजिए ये 6% अपना कोई है, W by V C S three C O O solution है। अब इसका मतलब समझिए, वो बेहद ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। तो अब अगर मान लो मैं इसका मतलब समझता हूँ, आप देखना खुद। इसका मतलब है कि मेरे पास एक तो ये चीज़ पता है कि 100 एम एल, प्रतिशत का मतलब क्या है, 100, तो 100 एम एल मेरा कोई सॉल्यूशन है, कोई 100 एम एल मेरा सॉल्यूशन है जिसमें मेरा कितना 6 ग्राम, 6 ग्राम क्या रहा होगा, C S three C O O H. अगर आप इससे समझें तो मेरा क्या रहा होगा, 100 ग्राम क्या रहा होगा, 100 एम एल, क्योंकि वॉल्यूम ले लिया तो अब क्या आ जाएगा, 100 एम एल सॉल्यूशन रहा होगा, उसमें मेरा कितना मास रहा होगा सॉल्यूट का, 6 ग्राम। ये है इसका मतलब, अगर कभी आपको ये लिख के देगा, ठीक है ना। ठीक है भाई, अपन समझ लेते हैं कि ऐसा ऐसा कुछ होगा। उसके बाद थर्ड अगर मैं बात करता हूँ, वही चीज़, कोई नई चीज़ नहीं बता रहा हूँ। अगर मैं बात करता हूँ वी बाई प्रतिशत वी बाई वी, तो आप बोलोगे सर आप कुछ मत कीजिए, अब इसमें क्या हो जाएगा, दोनों जगह ऊपर सॉल्यूट का वॉल्यूम होगा और नीचे किसका होगा, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन का। तो मैं ऐसे लिख सकता हूँ वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट एम एल में होगा, हमें किसमें लेना है, ये एम एल में लेना है। और नीचे जो अपन लेंगे क्या लेंगे, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, और ये भी अपन किसमें लेंगे भाई, एम एल में लेंगे। और अगर हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये अपना कुछ वी बाई वी बन जाएगा अपना, ठीक है ना। तो एक ये भी अपना फॉर्मूला है, लेकिन इतना ज़्यादा काम का नहीं है, मैं आपको बार बार वही बात बोल रहा हूँ, ठीक है ना। तो इस तरीके से अपन इन चीज़ों को कर सकते हैं। फिर एक और अपना टर्म्स आती है फोर्थ नंबर पे, अगर मैं लिखाना चाहूँ, जैसे कि आपने पीपीएम पढ़ा होगा। पीपीएम का मतलब मैं बता देता हूँ, पार्ट्स पर मिलियन। तो ऐसे लिख सकता हूँ मैं, पार्ट्स पर मिलियन, ठीक है ना भाई, पार्ट्स पर मिलियन। तो अब इसका क्या मतलब है सर, अब पहले एक क्वेश्चन से समझ लेते हैं, फिर उसके बाद बताऊंगा कि क्या मतलब है इसका। ऐसे ही ये भी हो सकता है पीपीबी, दोनों चीज़ें सेम ही हैं, उसका क्या मतलब हो जाएगा, पार्ट्स, पार्ट्स पर मिलियन था, ये क्या हो जाएगा, बिलियन हो जाएगा, ठीक है ना। तो मिलियन है और ये बिलियन हो जाएगा। तो डायरेक्टली अगर मैं आपसे बताना चाहूँ कि पीपीएम को अपन कैसे लिखेंगे, तो पीपीएम को आप ऐसे आप लिख सकते हो कि पीपीएम बराबर, मैंने बताया था ये भी बहुत, तो किसके लिए हो जाएगा ये, तो एक तो पीपीएम है और एक मिलियन कितना होता है, ten to the power six होता है, और नीचे किसका रहेगा, मास, मास ऑफ सॉल्यूशन रहेगा भाई, और किस में रहेगा, ग्राम में रहेगा। और ऐसा भी हो सकता है कि क्या आ सकता है, वो वॉल्यूम भी हो सकता है कभी कभार, ठीक है ना। ऊपर जो रहेगा वो क्या रहेगा, मास ऑफ सॉल्यूट रहेगा, और किस में रहेगा, ग्राम में रहेगा। ये अपना कुछ फॉर्मूला टाइप का बन जाएगा। इसका मतलब क्या होता है वो अपन अभी थोड़ी देर में समझेंगे। फिर अगर मैं पीपीबी को लिखना चाहूँ, सेम ही चीज़ है, पीपीबी को लिखना चाहूँ तो आप डायरेक्टली बोल सकते हो कि सर मास ऑफ सॉल्यूट आएगा ऊपर, और नीचे किसका आ रहा होगा, मास ऑफ सॉल्यूशन आएगा, ठीक है। और इनटू अब यहाँ पर कितने से कर देंगे, बिलियन की बात कर रहा है तो ten to the power nine. जैसे आप लोगों ने पढ़ा होगा वन, वन मिलियन को मैं कितना होता है, ten to the power six, one billion का मतलब कितना होता है, ten to the power nine, और वन ट्रिलियन का मतलब कितना होता है, टेन टू द पावर ट्वेल्व। तो ये आपको चीज़ पता होनी चाहिए। वो एग्जाम में ट्रिलियन वाला पूछ लेगा, सेम ही चीज़ रहेगी, सेम ही फॉर्मूला, उसका मतलब भी सेम ही निकल के आ रहा होगा, ठीक है ना। तो एक एग्जाम्पल से मैं एक चीज़ इसको समझा देता हूँ कि इसका मतलब क्या है। जैसे कि मान लो कि मेरा टेन पी पी एम है एन ए एफ सॉल्यूशन, क्या है मेरा 10 ppm NaF solution. अब इसका मतलब समझिए कि ये जो 10 है वो क्या है, 10 मेरा कोई ग्राम, 10 टू द पावर 6 तो क्या है मेरा, क्योंकि पूरा का पूरा लिख रखा है ppm में, कितना लिख रखा है ppm में, यानी कि 10 टू द पावर 6 ग्राम जो होगा मेरा क्या होगा, 10 टू द पावर 6 ग्राम जो होगा मेरा वो सॉल्यूशन होगा। इतना सॉल्यूशन होगा और वो कितना कंटेन्स कर रहा होगा, उसमें कंटेन्स अपन लिख सकते हैं कितना होगा, सिर्फ ये जो 10 अपन ने लिखा है उसमें 10 ग्राम होगा मेरा क्या, NaF। क्या इतनी बात क्लियर है? अगर मान लो यहाँ पर 10 बी हो जाता तो 10 टू द पावर 9 ग्राम सोल्यूशन कंटेन कितना करता, 10 ग्राम NaF, ठीक है ना। तो मिलियन, बिलियन, ट्रिलियन, ये जो वर्ड्स यूज़ कर रहे हैं अपन, ये बहुत, ये जो बहुत ज़्यादा में से बहुत छोटी क्वांटिटी के लिए है, है ना। अमाउंट जो है वेरी लो है। अब आप सोचिए इतना सॉल्यूशन है और उसमें सिर्फ 10 ही ग्राम है, तो it is used when amount of solute is very low. जब बहुत ज़्यादा कम होती है सॉल्यूट की क्वांटिटी तो अपन क्या यूज़ करते हैं, ये ppm, ppb और ये सब छोटी क्वांटिटीज़ के लिए, क्योंकि अपने को देख के भी पता लग रहा है, ठीक है ना। तो आज अपन इतना ही देखेंगे, बहुत बेसिक बेसिक बातें मैंने बताई हैं इस लेक्चर में, है ना। अब जब नेक्स्ट लेक्चर में आएंगे तब आगे का अपना देखेंगे।